हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारी वीडियो पर। तो आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं पोर्टुलाका। दोस्तों, हम लोग पोर्टुलाका का पौधा लगाते हैं घर पे, वो भी कटिंग से। लेकिन ये पौधा क्या होता है, बहुत ही कम समय पर बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स अपना दिखाती है। लेकिन हमें कुछ ऐसा केयर भी करना चाहिए इसमें, जिसके वजह से ये प्लांट्स बहुत ही अच्छे देखने को लगे और ये घने रूप से हो जाए। दोस्तों, हम लोग सभी तरह का प्लांट्स लगाते हैं, लेकिन ये पोर्टुलाका का प्लांट्स यदि लगाते हो तो इसका रिस्पॉन्स आपको बहुत ही बेहतरीन देखने को मिलती है, क्योंकि ये जो हमारे फ्लावर हैं बहुत ही अच्छा इसमें खिलते हैं। कम समय में बहुत ही अच्छा अपना रिस्पॉन्स दिखाती है। दोस्तों, ये हमारे पोर्टुलाका का मैंने पिछले पिछले वीडियो में मैंने आपको दिखाई थी इसका कटिंग लगाकर, लेकिन वही प्लांट्स का मैं दिखा रही हूँ कि ये कितने घने और हरे भरे नज़र आ रही है। तो हमें इसमें क्या क्या चीज़ डाली थी जिसकी वजह से ये प्लांट्स इस तरह से घने हो चुकी हैं, बिल्कुल ये बरगद की तरह। दोस्तों, आप बरगद की तरह पौधे को घना किस तरह से बनाओगे और क्या क्या चीज़ इसमें डालोगे जिसकी वजह से ये प्लांट्स अच्छी तरह से ग्रोथ करे और अच्छी तरह से ये रिस्पॉन्स दिखा सके। दोस्तों, आप मेरे वीडियो पर नए हो तो मेरे वीडियो को करना लाइक और चैनल को कर देना सब्सक्राइब। तो मैं आपको बनाकर बताती हूँ कि आप पोर्टुलाका के प्लांट्स पर किस तरह से क्या चीज़ का यूज करें और इससे आपका पौधा अच्छा हो जाए। तो चलिए हम बनाने के बारे में आपको दिखाती हूँ। तो च, मैंने आपको दिखाने के बारे में बता रही थी, लेकिन आप दोस्त देख सकते हैं कि ये प्लांट्स पर कितनी बढ़िया से ये फ्लावर खिली हुई है, बिल्कुल बिल्कुल ये गुलाब की तरह खिली हुई है। और जब ये प्लांट्स अच्छी तरह से, लेकिन इसमें देखिए कितने सारे सीड्स आए हैं, मतलब कि कलियां आई हुई है। आप देख सकते हो एक एक फ्ला एक एक टहनिया में कम से कम दो तीन से सीड्स छोटे छोटे निकल आए हैं और इसमें कुछ ऐसा फंगिसाइड का भी अटैक आ रही है, तो हमें इसको रोकना होगा। और ये देखिए इस तरह से हमारी ब्रांच भी छोटे छोटे और नए नए ब्रांचेज आ रहे हैं, तो इसका कटिंग भी आप लगा सकते हो। दोस्तों, ये हमारे अभी इस प्लांट्स में चार फ्लावर खिले हैं, लेकिन कल दिन देखिए तो आपको इतने सारे सीड्स बने हुए हैं, वो कल के लिए रेडी हो जाएगी और ये कल फ्लावर खिलकर आपको मौजूद निकलेगी। हम लोग तो इसके कटिंग लगाते हैं दोस्तों, और ये बहुत ही बेहतरीन कटिंग देखने को लगती है, बिल्कुल ये घास की तरह लगती है, लेकिन इसका फ्लावर बहुत ही सुंदर खिलती है। लेकिन एक बात और मैं आपको बताना, बताने जा रही हूँ दोस्तों, ये हमारी जो पोर्टुलाका का पौधा देख रहे हो, क्योंकि ये पौधे टाइमिंग से ही खिलती है। ये सुबह का टाइमिंग आठ बजे ये फ्लावर खुद बाई खुद खिल जाती है और अभी से लेकर ये शाम तक खिली हुई रहती है। उसके बाद आपकी ये प्लांट्स का फ्लावर इस तरह से मुरझा कर ये झड़ जाती है। अगर झड़ना नहीं चाहती है तो आप इसको निचोड़ निकाल कर फेंक सकते हो, क्योंकि अगर इस तरह के प्लांट्स में फ्लावर रहेगी तो प्लांट्स को गंदा और ख़राब कर सकती है। तो चलिए मैं आपको लिक्विड बनाने के बारे में बताने जा रही थी कि आपको किस तरह से बनाना है।
तो सबसे पहले हम आपको दिखाते हैं, हाफ़ लीटर पानी मैंने ले रखी है। अब आप घर पे दोस्तों, घर में यदि कोई इस तरह से चूनी यूज़ करते हैं, जैसे कि बड़े बुज़ुर्ग लोग, पहले के लोग बहुत ही ज़्यादातर नशा करते थे, वो भी खैनी खाते हैं तो इस तरह से चूने को यूज़ करते हैं। तो ये हमारा बिल्कुल बुझा हुआ चूना है। तो इसको आप एक डिबिया कम से कम हाफ़ लीटर पानी में इसमें डाल दें। तो इस तरह से देखिए मैंने यहाँ पर डाल दे रही हूँ। दोस्तों, ये चूने बहुत ही बढ़िया काम करती है। उसके बाद हम आपको दिखाते हैं, इस तरह से आपको हल्दी लेना है। एक ग्राम हल्दी ले ले, ज़्यादा ना ले, क्योंकि ज़्यादा भी पौधे पर खराबी करती है। और ये हमारा है एप्सम साल्ट, जिसे हम लोग डीएपी खाद भी बोलते हैं। तो ये इस तरह से आपको डाल देना है। डालने के बाद दोस्तों आपको करनी क्या है, इस तरह से हमें घोल मिला लेना है। घोल मिलाने के बाद आप इस पोर्टुलाका के पौधे पर डाल सकते हो। तो आपके घर में यदि पोर्टुलाका का पौधे बहुत सारे हैं तो आप सभी पोर्टुलाका के पौधे पर डाल सकते हो, क्योंकि ये हमारा जो पोर्टुलाका का पौधा है, जो आप देख रहे हैं कि इसका रिस्पॉन्स कितना ही बढ़िया निकली हुई है। तो मैंने आपको दिखा रही हूँ इस तरह से डालकर। तो आप देखिए यहाँ पर ही मैंने थोड़ा डाल दी। उसके बाद दोस्तों मैं आपको दिखाती हूँ कि ये हमारे उल्टे हुए बॉटल है। इस बॉटल में आप देख सकते हैं कि पोर्टुलाका का पौधा कितने घनेदार और कितने बढ़िया तरह से ये बिल्कुल गोलाकार जैसा ये प्लांट्स खिली हुई है। दोस्तों ये मैंने प्लांट्स तो कटिंग द्वारा ही लगाई थी, आपको मैंने वीडियो पर भी दिखाई हूँ इस तरह से लगाकर, लेकिन इसके प्लांट्स में देखिए कितनी सारी उससे ज़्यादा एसिड्स इसमें आई हुई है और यहाँ हमारे फला फ्लावर भी खिले हुए हैं। ये फ्लावर देख सकते हैं कि कितने बढ़िया और कितने अच्छी तरीके से खिले हैं। तो इसमें भी आपको डालना है, तो इस तरह से आप डाल दे। तो मैंने यहाँ पर डाल दी है। उसके बाद दोस्तों हम आपको दिखाते हैं, ये हमारे कैरी बैग है। आप देख सकते हो इसे हम लोग आशीर्वाद आटा वाला प्लास्टिक है। इसमें भी मैंने यहाँ पर कुछ इस तरह से पोर्टुलाका का पौध प्लांट्स लगाई हूँ। इसमें भी मैं आपको डालकर दिखाऊँगी, क्योंकि इसमें अभी तक देखिए इस तरह से हमारी कलियाँ बन रही है और ये कलियाँ बहुत ही बेहतरीन तरीके से रेडी हो रही है। दोस्तों जब ये हमारी प्लांट्स फूल देने लगते हैं तो हमें बहुत ही गर्व होती है कि मैंने प्लांट्स की सेवा या केयर की है, इसकी वजह से ये प्लांट्स बहुत ही बढ़िया तरह से फ्लावर दे पा रही है। तो हमें इसमें भी आपको थोड़ा सा बची हुई इस चीज़ को डाल देना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर पूरे डाल दी हूँ दोस्तों। तो इसी तरह से आप अपने घरों पर पोर्टुलाका का प्लांट्स तो दोस्तों, आपको इसी तरह से आप अपने घरों पर प्लांट्स लगा सकते हो, वो भी कटिंग से। ये बहुत ही कम समय में अच्छे प्लांट्स हो जाते हैं और घने हो जाते हैं बिल्कुल बरगद की तरह। तो पर आपको प्लांट्स को बरगद की तरह कैसे बनाना है और इसमें क्या क्या चीज़ डालना है वो मैं आपको डालकर दिखाई हूँ। लेकिन दोस्तों, इस चीज़ को आप अगर आज डालते हो तो उसके बाद आप ठीक पंद्रह दिन के बाद दोबारा इसमें डाल दें। इससे डालने से क्या होगा, भर भर गमला आपको फूल मिलेगी और आपको अपने बहुत ही बढ़िया तरीके से इसमें देखने को मिलेगी फ्लावर और इनके सीड्स। इनके छोटे छोटे सीड्स भी निकलते हैं, इनकी कलियाँ भी इस तरह से निकलती है। तो वो आपकी प्लांट्स बहुत ही अधिक मात्रा में फ्लावर देने वाला प्लांट्स हो जाएगी। दोस्तों, लेकिन इसको आप छाया स्थान पर रखें, ये भी ध्यान रखना होगा। यदि आप छाया स्थान पर नहीं रखते हो तो ये प्लांट्स में धूप की वजह से जलना स्टार्ट हो जाती है। और उसके बाद छाया स्थान पर रख, रखें, लेकिन इसमें सुबह और शाम दो समय, दो टाइम आप पानी अवश्य डालें। यदि आप एक टाइम डालते हो तो दूसरा समय में क्या होगा दोस्तों, ये प्लांट्स धीरे धीरे सूखने लगती है, क्योंकि इसकी मिट्टी जब भी होना चाहिए तो भींगी हुई होना चाहिए। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना होगा। अगर भींगी हुई मिट्टी नहीं रहेगी दोस्तों तो ये प्लांट्स सूख कर कांटे हो जाएँगे, बिल्कुल ये ख़राब दिखने को लगेगी और आपके बगिया को भी ये ख़राब रख देगी। तो दोस्तों, हमारा इस तरह से जानकारी आपको कैसा लगा? यदि अच्छा लगा तो आप मेरी वीडियो को कर देना लाइक और चैनल को कर देना सब्सक्राइब। दोस्तों, बाय बाय।